SIWAN जिले का दारौंदा रेलवे जंक्शन, जहां पे सुविधा का घोर अभाव है। यात्री रेलवे जंक्शन जाते हैं और छोटी छोटी जो ट्रेन है वहां रुकती है, मगर किसी भी तरह की सुविधा यात्रियों को नहीं मिल पाती है। आप देख सकते हैं, हम आपको दिखा रहे हैं कि किस तरह से जो व्यवस्था की गई है, चाहे चापाकल तो लगा हुआ है लेकिन उससे पानी नहीं निकलता है। यह आलम है दारौंदा जंक्शन का। पार्किंग की घोर असुविधा है, लोगों को काफ़ी परेशानी होती है। वही बैठने के लिए भी तरह तरह की कुर्सियां हैं, मगर उसे मेंटेन नहीं रखा गया है। और सफाई का आलम यह है कि सफाई कर्मी तो है, लेकिन रेलवे जंक्शन पे गंदगी का अंबार फैल चुका है। तो आपको बताते चलें कि SIWAN जिले का दारौंदा रेलवे जंक्शन है, जहां पे चापाकल लगाई गई है। पानी की काफ़ी किल्लत है, यात्रियों को परेशानी होती है, बाहर से पानी खरीदना पड़ता है और जो सुविधाएं यात्रियों को मिलनी चाहिए वो तमाम तरह की सुविधाएं नहीं है। इसको लेकर के हमारे संवाददाता शिवम रेलवे जंक्शन दारौंदा पर पहुंचे और वहां से उन्होंने दिखाया कि वहां की क्या स्थिति है।
हम मौजूद है दारौंदा जंक्शन पे। यहाँ के जो स्थिति है बहुत जर्जर स्थिति है। यहाँ अनुमंडल से लेकर मंडल तक की यात्री यहाँ यात्रा करते हैं, लेकिन जहाँ यहाँ सफाई की व्यवस्था है, शौचालय की है, प्रतीक्षालय सब मतलब फेल है। सफाई की बात करें तो सफाई कर्मचारी यहाँ मौजूद है, लेकिन सफाई नहीं हो पा रहा है। प्रतीक्षालय है, लेकिन प्रतीक्षालय में इतना बदबू है कि यात्री उसमें ठहर नहीं सकते। यहाँ पे तीन तीन चापाकल है, जिसमें एक चापाकल चालू है, दो चापाकल बंद है। और शौचालय है तो वहाँ पे पूरा मतलब पेड़ पौधा से ढका हुआ है शौचालय, पूरा मतलब बंद है, शौचालय काम नहीं करता है। और जंक्शन की सफाई तो एकदम बिल्कुल नहीं है जंक्शन की सफाई। और जो प्लेटफॉर्म के बाहर जो गाड़ी लगती है सब, उसका कोई मतलब ठिकाना नहीं है, कहाँ कौन लगाएगा इसका कोई मतलब जिम्मेवारी नहीं है। और यहाँ के स्टेशन मास्टर से पूछने पर बोल रहे हैं कि हम बाइट नहीं दे सकते हैं।
वही इस गंभीर समस्या को लेकर के रेलवे यात्रियों में काफ़ी आक्रोश है और वो सीधे तौर पर रेलवे प्रशासन को जिम्मेदार ठहराते हैं। तो आइए सुनते हैं कि रेलवे यात्रियों का क्या कुछ कहना है।
रेलवे स्टेशन बा, यहाँ तीन गो चापाकल बा, जौन में दू गो बंद बा, एगो चापाकल चालू बावे। आ शौचालय जौन बा इतना बदबूदार बावे जौन की शौचालय एनी टाइम बंद रहेला, हरदम ताला लॉक रहेला। आ सफाई कर्मी दिखाई कहीं कहीं दूर तक दिखाई देला, लेकिन वहाँ कहीं सफाई दारौंदा में कहीं सफाई नहीं खे। शौचालय प्रतीक्षालय कोनो चीज़ के सही ढंग के कोनो व्यवस्था नहीं खे। वहाँ पे हम यह आग्रह करें आगे जो भी पदाधिकारी लोग भाई वीडियो के माध्यम से हम लोग के आग्रह करे चाहतनी कि जितना भी जितना जल्द से जल्द होको यहाँ शौचालय के और साफ सफाई के व्यवस्था कल जाओ। केवल खाली कॉपी कलम में साफ सफाई होता है, प्रतीक्षालय में केवल इतना गंदगी बावे को कौन जोड़ नहीं खे। हम डीएम अथी डीएमआरसी और हमने के डीआरएम से यह मांग करतनी कि जितना जल्द होके दारौंदा के जंक्शन के नाम से जानल जाला, जौन कि महाराजगंज कट के जाला, ये दारौंदा जंक्शन के सौंदर्यकरण कइल जाओ आ जल्दी से जल्द शौचालय, नल जल जो भी व्यवस्था बा यहाँ सब।
अब देखना यह होगा कि दारौंदा जंक्शन पर रेलवे अधिकारियों या बड़े नेताओं की नज़र पड़ती है कि नहीं, यह तो अब आने वाला वक्त ही बताएगा। ATN LIVE के लिए शिवम कुमार सिंह की रिपोर्ट।